नमस्कार दोस्तों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं सफल और असफल राजनेताओं के बीच के अंतर के बारे में। वो लोग जो राजनीति में सफल हो जाते हैं और वो लोग जो फेल होते हैं, आखिर उनके बीच में क्या अंतर है। जब सफल होने वाले राजनेताओं को और असफल होने वाले राजनेताओं को करीब से देखा गया तो पता चला बहुत सारे अंतर हैं उन लोगों में जो सफल हो जाते हैं और उनमें जो असफल हो जाते हैं, इन दोनों के बीच में बहुत सारे अंतर हैं। लेकिन आज, आज मैं एक खास अंतर के बारे में बात करने वाला हूं। ये अंतर देखकर ही आप बता देंगे कौन व्यक्ति राजनीति में सफल होने वाला है और कौन राजनीति में फेल होने वाला है। ज्यादातर, ज्यादातर सफल राजनेता दूसरों की कंप्लेंट, दूसरों की शिकायत करने की बजाय क्रिएट करने में, कुछ नया करने में, कुछ सृजन करने में अपना समय, अपना पैसा, अपने संसाधन लगाते हैं। वहीं दूसरी ओर असफल होने वाले राजनेता या वो लोग जो राजनीति में असफल होते हैं, वो दूसरों की शिकायतों में, दूसरों की कंप्लेंट करने में अपना पूरा समय गंवा देते हैं। आपकी पार्टी या संगठन में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो केवल और केवल दूसरों की कंप्लेंट कर रहे होंगे, जो दूसरों की शिकायतें कर रहे होंगे, ये ये नहीं करता है, ये खराब है, वो खराब है, पार्टी खराब है, संगठन खराब है, हमारा नेतृत्व खराब है, हमारी विचारधारा खराब है, ये खराब है, मुझ में कोई कमी नहीं है, सब खराब थे, मैं बहुत अच्छा था। ऐसे लोग जनरली राजनीति में फेल होते हैं, राजनीति के शिकार बनते हैं। क्योंकि मैंने कहा राजनीति में दो ही विकल्प हैं, या तो आप राजनीति का हिस्सा हैं या आप राजनीति के शिकार हैं। ज्यादातर लोग शिकार हैं। और कंप्लेंट कौन करेगा? कंप्लेंट वही करता है जो कुछ क्रिएट नहीं कर सकता, जिसमें क्रिएट करने की क्षमता नहीं है, वही कंप्लेंट करेगा जो क्रिएटर है, जो कुछ क्रिएट कर सकता है, जिसे पता है कि मुझ में क्षमता है, मैं चाहूं तो बदलाव कर सकता हूं, वो, वो किसी पर कभी कंप्लेंट करता नहीं मिलेगा, किसी की शिकायत नहीं करेगा। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता पार्टी या संगठन में कोई काम कर रहा है, नहीं कर रहा है, लोग क्या कह रहे हैं, लोग जुड़ रहे हैं, नहीं जुड़ रहे हैं, वो तो निरंतर अपना काम करता चला जाएगा, क्योंकि उसे पता है जब काम करेगा तो गलतियां भी होंगी। More work more mistakes, less work less mistake, no work no mistakes. और जब गलतियां होंगी तो कोई ना कोई कमी निकालेगा, कोई ना कोई इसकी कंप्लेंट करेगा, सीनियर पदाधिकारियों से करेगा, पार्टी के संगठन के लोगों से करेगा, लेकिन उसे इसकी परवाह नहीं होती। और आपको भी, आपको भी ध्यान रखना है, इसकी बिल्कुल परवाह मत करिए। और मैं आपको एक और राज बताता हूं, आपकी पार्टी या संगठन में जो भी शीर्ष नेतृत्व पर होंगे, यदि वो वाकई सफल हैं, यदि वाकई वो समझदार हैं, तो उनके पास यदि कोई आपकी कंप्लेंट लेकर गया, किसी जूनियर की कंप्लेंट लेकर के गया, तो मैं लिख कर दे सकता हूं, वो बिना, बिना उस पर ध्यान दिए, बिना उसके बारे में छानबीन करे, आपके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेंगे। और बल्कि सफल राजनेता क्या करते हैं, मैं आपको राज की बात बताता हूं। सफल राजनेताओं के पास जब कोई व्यक्ति किसी की कंप्लेंट लेकर के जाता है, किसी की शिकायत लेकर के जाता है, तो बजाय वो उस कंप्लेंट या शिकायत पर काम करने के, उसी से पूछते हैं कि कोई बात नहीं, उसकी जो कंप्लेंट है, उसकी जो शिकायत है वो हम देख लेंगे, तुम बताओ तुमने क्या किया है, तुमने पार्टी के लिए, संगठन के लिए क्या किया है, तुम्हारा क्या सकारात्मक योगदान रहा है, तुम्हारा क्या, क्या प्रोडक्टिव ऐसा रहा जो पार्टी या संगठन के काम आ पाया।
और मैक्सिमम मैक्सिमम टाइम क्या होता है? मैक्सिमम टाइम जो कंप्लेंट कर रहा होता है उसका कोई सकारात्मक योगदान नहीं होता है संगठन के प्रति, उसका कोई सकारात्मक योगदान नहीं हुआ होता है पार्टी के लिए, तो वो वो सिर्फ कंप्लेंट करने वाला, शिकायत करने वाला व्यक्ति है। और ये ये शीर्ष नेतृत्व अच्छी तरह जानता है। मेरे पास भी मेरी टीम के बारे में, मेरी पार्टी के, संगठन के, इंस्टीट्यूट के लोगों के बारे में जब भी कोई कंप्लेंट लेकर के आता है, जिसकी ज़्यादा शिकायतें आ रही होती मैं समझ लेता हूं ये व्यक्ति ज़्यादा काम कर रहा होगा, क्योंकि ज़्यादा काम करेगा तो पूरी पूरी संभावना गलतियां भी ज़्यादा होंगी, कम काम करेगा तो गलतियां भी कम होंगी। और जब गलती नहीं आ रही, शिकायत नहीं आ रही, तो इसका मतलब काम नहीं कर रहा है। और खासकर से नए लोग, जो नए राजनेता हैं, जो राजनीति में पहली बार आ रहे हैं, जिनको राजनीति का कोई ज़्यादा अनुभव नहीं है या उनका परिवार का कोई व्यक्ति राजनीति में नहीं रहा है, ये हो ही नहीं सकता कि उनसे राजनीति में गलतियां ना हो, ये हो ही नहीं सकता कि उन, उनमें कमियां ना हो, ये हो ही नहीं सकता कि वो अलग अलग स्टेप पर गिरे ना, उन, उनसे कुछ गलत ना हो। और जब गलत होगा तो ऑब्वियस सी बात है, जो शिकायत करने वाला है, जिसका नेचर बिहेवियर केवल और केवल कमियां निकालने का है, कमियां देखने का है, वो तुरंत उसकी कंप्लेंट करेगा, उसकी शिकायत करेगा और आपको पता चल जाएगा ये जो कंप्लेंट कर रहा है ये क्रिएटिव नहीं है, ये कुछ क्रिएट नहीं कर सकता इसलिए कंप्लेंट कर रहा है, और जिसकी कंप्लेंट आ रही है यानी कि वो कुछ करने का प्रयास कर रहा है। और जब जब हम गलतियां करते हैं तो हमें पता चलता है कि ये बताया जाता है कि आप में आपने कुछ करने का प्रयास किया है, कोशिश की, तभी गलती होगी। भाई आपने आ, कोई वीडियो बनाया, कोई ऑडियो बनाया, आपने कोई काम किया, तो काम में दो ऑप्शन होंगे, या तो परफेक्ट हो जाएगा या कुछ कमियां रह जाएंगी। और परफेक्ट तो कभी नहीं होता है, हमेशा कुछ ना कुछ कमियां रह जाती हैं। समय के साथ साथ हम परफेक्ट बनते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें उन लोगों को आइडेंटिफाई भी करना है और खुद खुद भी कोशिश करनी है ऐसा ना बने। यदि आप में से कोई ऐसा है जो हमेशा कंप्लेंट करने, हमेशा शिकायत करने, अपने परिवार से उसे शिकायत है, पार्टी के लोगों से शिकायत है, संगठन के लोगों से शिकायत है, इन्वायरमेंट से शिकायत है, उसे हर हर जगह उसे शिकायत है, उसके पास काम ना करने का कोई ना कोई बहाना पहले से ही मौजूद है। यदि आप ऐसे व्यक्ति हैं तो मैं लिख कर दे सकता हूं कि आप राजनीति के लिए नहीं बने, आप राजनीति में सफल नहीं होंगे। क्योंकि यदि वाकई आपको राजनीति में सफल होना है, यदि वाकई आपको सफल व्यक्ति बनना है राजनीति में, तो सफल लोगों के पद चिन्हों पर चलना पड़ेगा। और सफल लोग कंप्लेंट करने के बजाय क्रिएट करने पर विश्वास रखते हैं। उन्हें पता है स्थिति आदर्श नहीं होने वाली, उन्हें पता है आदर्श साथी नहीं मिलेगा, उन्हें पता है जो लोग हैं उन्हीं से काम चलाना है। और ऑब्वियस सी बात है, नए लोग होंगे तो गलतियां भी होंगी, ज्यादा काम करेंगे तो ज्यादा गलतियां होंगी। गलतियों की परवाह नहीं करते हैं वो, वो सिर्फ आगे बढ़ने पर विश्वास रखते हैं और उन्हें फर्क नहीं पड़ता कोई क्या कह रहा है, वो सिर्फ काम में लगे रहते हैं, काम में लगे रहते हैं और आहिस्ता आहिस्ता उनका काम ही उनकी पहचान बन जाता है। भले ही भले कोई उनकी कंप्लेंट करे, भले कोई उनकी शिकायत करे। सफल, ये जो राजनेता सफल हो रहे हैं उनका एक और गुण लेकर के जाइए। जो लोग राजनीति में फेल हैं और जो सफल हैं उनको जब करीब से देखा गया तो एक और अंतर पता चला। क्या? जो सफल राजनेता है वो आगे बढ़ करके जिम्मेदारी लेते हैं, अच्छे की भी और बुरे की भी।
जो असफल राजनेता है वो ज़िम्मेदारी का ठीकरा दूसरों पर फोड़ते हैं। जी हाँ, जो सफल होगा वो ज़िम्मेदारी लेगा। यदि उसे कोई काम दिया गया और काम गलती होगी तो ज़िम्मेदारी लेगा, हाँ मेरी गलती है, मुझसे गलत हो गया। और यदि कोई काम है और दिख रहा है कि काम है, सिचुएशन है, तो वो आगे बढ़ के आएगा कि मुझे बताइए मुझे क्या ज़िम्मेदारी दी जा सकती है, मुझे बताइए मुझे क्या काम दिया जा सकता है। वहीं दूसरी ओर असफल होने वाला व्यक्ति वो वो ऐसे समय पर नदारत हो जाएगा। जब दिख रहा होगा काम बहुत ज्यादा है, जब दिख रहा होगा संगठन में सबको जिम्मेदारियाँ दी जा रही है, वो पीछे हट जाएगा। और जब पद की बारी आएगी, प्रतिष्ठा की बारी आएगी, सम्मान की बारी आएगी, नाम की बारी आएगी, वो चाहेगा मुझे फ्रंट रो दे दी जाए, मेरा पद बड़ा होना चाहिए, मेरा सम्मान बहुत ज्यादा होना चाहिए। और ऐसे लोग ऐसे लोग कभी-कभी पद पर पहुंच भी जाते हैं, लेकिन ये ये हमेशा पद पर नहीं रहते हैं। और जब पद से चले भी जाते हैं ना, तो उस व्यक्ति को कोई नहीं पूछता, क्योंकि उसे समझ में नहीं आ रहा होता कि जब उसको पद पर था तो सम्मान जो मिल रहा था वो उस पद का सम्मान था, उस व्यक्ति का सम्मान नहीं था। क्योंकि गरिमा पद की होती है, गरिमा व्यक्ति की नहीं होती है। व्यक्ति अपनी गरिमा बनाता है उस पद पे जाने से पहले या उस पद पर रह करके, ताकि उसके जाने के बाद भी लोग याद करते हैं कि वाकई उस पद पर जो व्यक्ति था उसने उस पद को सुशोभित किया, उस पद की गरिमा को बढ़ाया। और कई लोग ऐसे होते हैं उस पद पर पहुँच जाते हैं तो पता चलता है उस पद की गरिमा को कम कर दिया, और जब पद से उतर जाते हैं तो उनका कोई नाम लेवा भी नहीं होता संगठन में, कोई पूछता भी नहीं है। क्यों? क्योंकि वो ज़िम्मेदारी नहीं लेते। तो आगे बढ़कर ज़िम्मेदारी लेने की कोशिश करिए। जितने भी लोग राजनीति में सफल हुए वो ज़िम्मेदारी से भागकर सफल नहीं हुए, बल्कि जिम्मेदारियाँ लेकर सफल हुए हैं। और कई संगठन का नाम नहीं लूँगा, वहाँ तो सीधा एक ही सवाल पूछा जाता है। जब आप जाते हैं संगठन में, पूछता है आपसे कि आप बताते हैं मैं संगठन में हूँ, तो पूछते हैं आपके पास क्या दायित्व है। और यदि आपने कह दिया कि मेरे पास कोई दायित्व नहीं है, कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, तो इसका मतलब आप जिम्मेदार व्यक्ति नहीं हैं और आपको आगे भी ज़िम्मेदारी नहीं दी जाएगी। वरना वरना दो दो तीन तीन चार चार दायित्व लोगों के पास होते हैं। क्यों? क्योंकि वो काबिल होते हैं, काम कर रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि मेरी पार्टी मुझ पर भरोसा करती है, क्योंकि वो पार्टी को इंतजार नहीं करते कि पार्टी का आदेश आएगा। कई लोग होते हैं संगठन में, पार्टी में इंतजार कर रहे होते हैं, आदेश आएगा आते ही मैं काम कर दूं, मुझे जो काम मिलता है मैं उस काम को बखूबी करता हूं। लेकिन जब मुझे कोई काम नहीं मिलता है तो मैं आगे बढ़कर के काम लेता नहीं हूं, मैं जिम्मेदारी लेता नहीं हूं। तो पूरी पूरी संभावना है कि अगर आप आगे बढ़कर जिम्मेदारी नहीं लेंगे तो आप सफल नहीं होंगे। सफल होने के लिए आगे बढ़कर जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। और यदि आपने जिम्मेदारी ली और आपसे कोई गलती हो गई, कुछ गलत हो गया, तो आगे बढ़कर के ये भी जिम्मेदारी लेनी कि हाँ इसके लिए मैं उत्तरदायी हूँ, उत्तरदायी हूँ, ये मेरा उत्तरदायित्व था, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, इसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ। ना तो हार के समय पर, ना ही जीत के समय पर, ना ही संघर्ष के समय पर, किसी भी समय पर वो जिम्मेदारी से भागते नहीं हैं। और जो भागते हैं, भागने वाले लोग कभी राजनीति में सफल नहीं होते। उनका इतिहास भगोड़ों का इतिहास होता है, उनका इतिहास कभी जीतने वालों का इतिहास नहीं होता।
और आज आज आप जिस भी पार्टी या संगठन में हैं, करके देखिए। करके देखिए, आगे बढ़ करके ज़िम्मेदारी लेने की कोशिश करिए। और ऐसा नहीं बिना पूछे, बिना संगठन में पूछे कुछ भी करना है, ज़िम्मेदारी लीजिए, बताइए शीर्ष नेतृत्व को, जो आपके लोग हैं उनको बात करिए, जो आपकी टीम है उनसे बात करिए, भाई बताइए मैं क्या कर सकता हूँ, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, मैं आपकी निजी ज़िंदगी में क्या मदद कर सकता हूँ, मैं आपके काम में क्या मदद कर सकता हूँ, किस तरह से हम लोग साथ मिलकर आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि जब ये मैनेजर और लीडर, ये जब अंतर देखा जाता है तो मैनेजर क्या कहता है? मैनेजर कहता है आप ये काम करके लाओ, लीडर कहता है चलो साथ मिलकर ये काम करते हैं। बस यही अंतर है। और आपको सफल राजनेता और असफल राजनेता बनाने में छोटी छोटी चीज़ें मायने रखती हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे अंतर हैं, लेकिन कुछ दो अंतर मैंने बताने की कोशिश की और आप अपने आप को ऑब्जर्व करिए, अकेले में बैठकर अपने आप से बात करिए, देखिए कि कहीं ऐसा तो नहीं आपका बिहेवियर, आपका नेचर ही आड़े आ रहा है आपकी सफलता के मार्ग में। क्योंकि जो सफल हुए और जो असफल हुए उनमें कोई ज़्यादा बड़ा अंतर नहीं होता है। सफल लोग कोई अलग काम नहीं करते हैं, वो साधारण काम को भी अलग ढंग से करते हैं। उनके भी दो हाथ दो पैर ही होते हैं यार, उनकी भी दो ही आंखें होती हैं, उनके दो सर नहीं होते हैं, एक ही सर होता है, सफल का भी असफल का भी। आप आप इस बहानेबाजी की आदत से बाहर निकलिए, आगे बढ़कर जिम्मेदारी लीजिए और कोशिश करिए, कोशिश करिए अपनी टीम में ऐसे लोगों को रखा जाए जो क्रिएटिव हों, जो जिम्मेदारी लेने को तैयार हों, ना कि वो जो सिर्फ कंप्लेंट करने वाले हों। और यदि आप ऐसे हैं तो आप भी बदलिए अपने आप को। आगे भी कोशिश करूंगा आपको राजनीति की बारीकियां सिखाता रहूं। आज के लिए इतना ही। अगर कोई सवाल है, कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाइए, मेरा नंबर मिल जाएगा, डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। पाँच दस मिनट बात करनी है, फ्री ऑफ कॉस्ट बात करिए, कोई चार्ज नहीं है। मैं आपके राजनीति रोड मैप बनाने की कोशिश करूंगा। अगर आपको ट्रेनिंग चाहिए तो आप यूट्यूब के माध्यम से भी देखिएगा, सब्सक्राइब साथ देखिए ब्लू कलर का ज्वाइन बटन है, वहाँ क्लिक करिए, चार पांच ट्रेनिंग वहाँ मिल जाएंगे आपको। अगर इसके अलावा लेनी है तो हमारी वेबसाइट W W dot I P L India dot O R G पर जाकर के ऑनलाइन ट्रेनिंग भी ली जा सकती है। आप आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।